ओके सो हे गाईज वेलकम बैक टो माईव टो चाइनल टेक निकल सेलेन रेलवे की तरफ से कुछ टाइम पहले ही एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर सामने आई थी जिसमें बताया गया था आप लोग जेनरल टिकट से भी तेन में सफर कर सकते हैं और आपने काफी सारे ऐसे वीडियो भी देखे होंगे और काफी सारे ऐसे आर्टिकल भी पड़े होंगे आर्टिकल और उस वीडियो में किलियर नहीं बताया गया था आखिर में आप लोग जेनरल टिकट और काउंटर बेटिंग टिकट से कब से यात्रा कर सकते हैं तेनवे आज के वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किये तो लाइक कीजिए चैनल पे नए है तो सबस्काइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो दोस्तो 28 फरवरी को रेल्बिक की तरब से एक बहुत बड़ी अपडेट सामने निकल के आई जिससे काफी यात्रियों को लाफ मिलने वाले थे और उसमें बताया गया था आप लोग जेनरल टिकट से टेन में सफर कर सकते हैं लेकिन कब से कर सकते हैं ये निज में नहीं बताया गया तो आप लोग को बता दू टेन में टिकट 120 दिन पहले यानि की 4 महिना पहले होता है यानि कि 120 दिन का टिकट का booking हो चुका है यानि कि जह समझ सकते आप लोग यहाँ पे मार्च स्टार्ट हो चुका है माई और जून का टेन में टिकट बुक हो चुका है जिसमें 2S क्लास का booking भी हो चुका है तो कि जेनरल टिकट से टेन में सफर करते हैं तो ट्रेनों में जेनरल बोगी भी होना जरूरी है जो की फिलाल में COVID-19 के बज़ा से जेनरल बोगी को 2S क्लास में कनभट कर दिया और यहां पे 2S क्लास का बुगिंग चार महिने तक हो चुका है तो आप लोग कैसे फिलाल में जेनरल टिकट लेकर ट्रेन में सफर कर सकते हैं तो आप लोग 120 दिन बाद ही जेनरल टिकट लेकर 3 में सफर कर सकते हैं या फिर आप लोग पास काउंटर टिकट है काउंटर बेटिंग टिकट है तो भी आप लोग 120 दिन बाद ही 3 में सफर कर सकते हैं या आप लोग जुलाई से काउंटर बेटिंग टिकट लेकर 3 में सफर नहीं कर सकते तो उमीद करता हूँ आप लोग समझ गये होंगे इसके वीडियो वस इतना है वीडियो पसंदा लाइक करना चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करना तो दोस्तों मिलते किसी और नेक्स वीडियो में